होंठ काले होने लगते हैं जब भी चेहरे पर लगाई जाने वाली कोई भी क्रीम हो या सीरम वो होंठों पर लग जाए। और अमूमन ऐसा ही होता है कि जब हम कोई भी क्रीम या सीरम सनब्लॉक अपने चेहरे पर लगाते हैं तो वो होंठों पर भी लग जाता है, लेकिन हम इग्नोर करते हैं। बताना ये था कि ये lip balm आपके लिए एक मुकम्मल प्रोटेक्शन है। ना सिर्फ आपके होंठों का कलर लाइट होगा बल्कि आपके लिप्स प्लम्प भी होंगे, सॉफ्ट भी होंगे। lip balm बनाने के लिए हमें एक स्ट्रॉन्ग सबसे पहले जो है बाउल चाहिए होगा। उसमें मैं सबसे पहले डालूंगी कोकोनट ऑयल, ठीक है। अगर आप कोशिश करें एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल इस्तेमाल कीजिएगा, अदरवाइज जो भी नारियल का तेल आपके पास अवेलेबल है, एक चम्मच आप इसमें डालेंगे नारियल का तेल। सेकंड इंग्रेडिएंट जो मैं इसमें ऐड करूंगी वो है शिया बटर। शिया बटर आपकी स्किन के कलर को, पिगमेंटेशन को लाइट करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी ड्राइनेस को दूर करता है, आपकी स्किन को प्लम्पी और ब्राइट करता है। जहां से मैंने लिया है इनका लिंक भी मैं आपसे शेयर कर लूंगी। बेहतरीन क्वालिटी के साथ साथ प्राइस भी बहुत लो है। अच्छा, तो मैंने इसमें ऐड किया है वन टेबल स्पून, एक चम्मच शिया बटर का। अगर आपके पास शिया बटर नहीं है तो आप इसमें बीज वैक्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। थर्ड हमारा इंग्रेडिएंट होगा बीट रूट यानी कि चुकंदर। चुकंदर की यहाँ पे मैं ड्राई फॉर्म लूंगी, यानी कि खुश्क चुकंदर का पाउडर, यानी कि ड्राई बीट रूट पाउडर। एक एक चीज़ मैं आपको अलग अलग करके समझाती हूँ ताकि आपको सुनने में कोई प्रॉब्लम ना हो और बनाने में कोई प्रॉब्लम ना हो। अगर आपके पास फ्रेश है तो आप इसमें फ्रेश जूस भी चुकंदर का ऐड कर सकते हैं, लेकिन जब आप फ्रेश चुकंदर का जूस ऐड करेंगे तो उसे लॉन्ग टाइम के लिए आप स्टोर नहीं कर पाएंगे। तो बेहतरीन है आप बीट रूट पाउडर इस्तेमाल करें। इसका भी लिंक मैं आपसे शेयर कर लूँगी। हमेशा आपकी आसानी के लिए तमाम लिंक्स भी मैं आपसे शेयर करती हूँ, you know that. Anyways, अच्छा तो अब आपने क्या करना है, इन सारी चीज़ों को मेल्ट करना है। मेल्ट करके अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसके लिए हम डबल बॉयलर का इस्तेमाल करेंगे। और ये देखिए, गर्म पानी में आपने इस बाउल को रखना है और मेल्ट होने का वेट करना है। कम से कम आपको लगने हैं पाँच मिनट। सारी चीज़ें अच्छे से मेल्ट हो जाएंगी और मिक्सअप हो जाएंगी। अब आपने इसे किसी भी खाली एम्प्टी क्रीम जार हो या किसी भी चीज़ में जिसमें आप स्टोर कर सकते हैं लॉन्ग टाइम के लिए, उसमें डाल दीजिए और सेट होने के लिए टाइम दीजिए। दस मिनट में आपका lip balm अच्छे से सेट हो जाएगा और ठीक हो जाएगा। ये देखिए, इस तरह से आपका lip balm बन जाएगा। अच्छा, एक डिब्बी जो है मैं ड्रेसिंग टेबल पर बना कर रखती हूँ और एक डब्बी मैं इस तरह से ना अपने पर्स में बना कर रखती हूँ। अब आपने इसे लगाना कैसे है, अच्छे से जो भी आप क्रीम सीरम अपने चेहरे पर लगाते हैं उसके बाद टिश्यू से आपने अपने होंठों को अच्छे से साफ़ करना है। साफ़ करने के बाद ये lip balm अप्लाई करना है। वज़ू करें, उसके बाद चेहरा धोएं, उसके बाद रात को सोने से पहले थोड़ी थोड़ी देर के बाद आपने इसे यूज़ करना है। तीन दिन में आपका कलर होंठों का आहिस्ता आहिस्ता लाइट होना स्टार्ट हो जाएगा और आपके होंठ जो हैं वो हमेशा के लिए प्लम्पी होने वाले हैं अगर आप इसे हमेशा के लिए अपनी स्किन केयर में शामिल कर लेते हैं। अच्छा, ये छोटे बच्चों के लिए, स्कूल गोइंग है, कॉलेज गोइंग है, सब इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आज ही आप अपने बच्चों की आदत डालेंगे कि अपनी स्किन केयर का अपना ख्याल रखना है तो कल वो अपने खुद से भी बहुत प्यार करेंगे।
आप भी अपना ख्याल रखिएगा। मेरा यही मोटिव होता है कि मेरी सारी फैमिली अपने आप से प्यार करे, अपने बालों से प्यार करे, अपनी स्किन से प्यार करे, अपने लिए टाइम निकालें और अपना बहुत सारा ख्याल रखें। आज की वीडियो, आज की रेमेडी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मैं आपके हर कमेंट का रिप्लाई भी करती हूँ। तो खुश रहिएगा, आबाद रहिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और अपने इस चैनल का भी।